नमस्कार, मैं अभिनय, आप सबका abhinay maths पे स्वागत करता हूं। कैसे हैं दोस्तों? मैं लेकर आया हूं एक ऐसा क्वेश्चन जो SSC CGL या सीएचएसएल में पूछा गया, एग्जैक्टली मुझे नहीं पता, बट आपने देखा होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में। जिस सवाल के अंदर मैं ये बताने वाला हूं कि अगर कभी किसी सवाल में त्रिभुज की भुजा नेगेटिव आ जाए तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, बस फाइनल आंसर नेगेटिव नहीं आना चाहिए, क्योंकि आप अच्छी तरीके से जानते हो नेगेटिव में भुजा का कोई अस्तित्व नहीं होगा। कोई कहे कि त्रिभुज की भुजा बीसी बराबर माइनस फाइव है, बहुत बाहियत बात है। अच्छा, आपको एक बात याद है, जब हम आपको रिमाइंडर सिखाया करते थे और हम कहते थे नेगेटिव रिमाइंडर आ गया तो हम इसे कैलकुलेशन में इस्तेमाल कर लेते हैं, बट बाद में पॉजिटिव बना लेंगे, ऐसा करते थे या नहीं? क्योंकि नेगेटिव रिमाइंडर का कोई अस्तित्व नहीं होता। तो जब हम अपनी कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए नंबर सिस्टम में रिमाइंडर को नेगेटिव ले सकते थे, तो फिर हम यहाँ ज्योमेट्री में भुजा को नेगेटिव क्यों नहीं ले सकते अपने उत्तर को निकालने के लिए, उसे आसान बनाने के लिए। तो ऐसा ही एक सवाल लेकर मैं आया हूँ आप सबके सामने। बहुत ही प्यारा सा एक सवाल है, आप देखेंगे सवाल क्या है, पढ़ लीजिए एक बार, पहले खुद करके देख लीजिए कि side A B of a triangle, शायद सीएचएसएल में ही आया हुआ सवाल है कि साइड एबीसी की एबी जो है वो 80 सेंटीमीटर लंबी है, पेरीमीटर 170 है, एबीसी 60 है, तो the shortest side triangle ABC measure आपको बताना है कि क्या होगी, छोटी भुजा क्या होगी। देखिए बड़ा प्यारा सवाल है। एक तो छोटी भुजा कौन सी होगी ये पता लगा पाना बड़ा मुश्किल होता है। फिर कई लोग कॉस रूल लगाते हैं, कॉस में भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन और ये वो तमाम तरीके के झमेले ना बने से अच्छा है कि हमने कहा कि हम पहले ट्राइंगल बनाते हैं। ये लो ट्राइंगल बन के तैयार हो गया ए बी सी। मुझे पता है बी एंगल 60 है, ये भुजा 80 है और छोटी भुजा मुझसे पूछ रहा है। मैंने कुछ नहीं करा, मैंने कहा कि ऐसा करता हूं एक परपेंडिकुलर डाल देता हूं। अब कोरिया का बच्चा भी जानता है कि अगर ये 60 है तो ये रूट तीन होगा, ये दो और ये एक, यानी दो की जगह 80 है तो एक की जगह ये 40 आ गया और रूट तीन की जगह 40 रूट तीन आ गया। अब मैंने क्या किया, बस कुछ नहीं किया, मैंने कहा अगर मुझे ये हिस्सा पता लग जाए तो मैं ये भुजाएं निकाल सकता हूं आराम से, तो मैंने इस हिस्से को ही ए मान लिया। चाहो तो आप कुछ और भी मान सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। अब आपको मालूम है कि अगर आपने इसको ए मान लिया तो एक तरीका तो ये है कि 80 और 40 कितना हो गया भाई, कोई बच्चा बता सकता है? 80 और 40 120 और पेरीमीटर 170 है, तो ये 50 माइनस ए हो गया, हो गया नहीं? ये कितना आ गया 50 माइनस ए। अब मैंने इसमें पाइथागोरस लगा के बहुत सिंपली क्या किया कि 50 माइनस ए का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर बराबर चार चौक सोलह सौ गुणा तीन, ये क्या होगा जी सोलह सौ गुणा तीन। अच्छा, आपको लगता है कि जब मैं एक बार इसमें ए जोड़ूंगा तो 50 आएगा और एक बार घटाऊंगा तो 50 माइनस टू ए बराबर सोलह सौ गुणा तीन। एक ही बार कैलकुलेशन करनी है आपको, करने के लिए मैं इतना बता रहा हूँ, जरूरत भी नहीं है। छियानवे आ जाएगा, बत्तीस तिया छियानवे, छियानवे उधर जाके घटेगा तो टू ए कितना आ रहा है जी, माइनस का 46 और ए आ रहा है माइनस का 23। बच्चा बस यहीं पे सवाल करना छोड़ देता है, उसको लगता है कि अब मैं फंस गया, अब मेरे लिए मुश्किलें आ गई, जबकि कोई मुश्किल उसके लिए नहीं आई है। अगर ए माइनस तेईस आया है तो मुझे लगता है सबसे छोटी भुजा BC ही होगी, जो क्या होगी, 40 माइनस तेईस बराबर 17 है, और यही इस सवाल का उत्तर है। तो कभी अगर आप ऐसा चित्र बना लेते हैं और कोई भुजा अगर आपकी नेगेटिव आ जाती है तो उस पर घबराने की जरूरत नहीं है, फाइनल उत्तर कभी नेगेटिव नहीं आएगा। अब आप सोचेंगे ऐसा हो क्यों गया, ऐसा इसलिए हो गया क्योंकि जो मैंने परपेंडिकुलर डाला है वो सही नहीं है, वो परपेंडिकुलर बीसी के बाहर गिरेगा, लेकिन मैंने अंदर गिरा दिया, इस वजह से भुजा नेगेटिव आ गई। तो फाइनल उत्तर पे कभी असर नहीं पड़ेगा। और इस सवाल को अगर हम इस तरीके से करते हैं तो बहुत बेहतर है, वरना हम यही मानते रह जाएंगे कौन सी भुजा छोटी है कौन सी भुजा बड़ी है, इसी में हमारी मुश्किल फंसती जाएगी और कैलकुलेशन और लंबी हो जाएगी। आप चाहते तो इसको बी भी मान सकते थे, B square minus A square कर लेता मैं, बी प्लस ए पता ही था। देखो अगर किसी बच्चे को ये वाली कैलकुलेशन पसंद ना हो इस टाइप के सवालों में, वो कहता हो कि जी मुझे ये पसंद नहीं आती आपका ये ना, तो मैं उसके लिए बता देता हूँ क्या करते हैं। जैसे मैं क्या करता इसको बी मान लेता। अब आपको पता है कि B square minus A square क्या होगा, सोलह सौ तिया अड़तालीस सौ आ गया सीधे। फिर मैं कहता जी ए प्लस बी कितना है, यानी बी प्लस ए कितना है, तो आप कहते जी पचास। फिर मैं कहता जी इसके दो फैक्टर होंगे, एक पचास है, ये अड़तालीस सौ आया था, अरे यार बोर्ड भी आजकल बेकार हो गए, पचास, ठीक है। अगर मैं इसका दूसरा फैक्टर निकालता बी माइनस ए तो नाइन्टी सिक्स आ जाता, और फिर घटा लेता तो टू ए कितना आ जाता माइनस फोर्टी सिक्स, और ए कितना आ जाता माइनस तेईस। अगर ए माइनस तेईस आता तो फिर सत्रह आ जाता। यही बताना था बस, इसके अलावा कुछ नहीं।